आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। और आज आप सब लोगों के लिए खुशखबरी है, आज हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं C A Amarjeet Singh ji, G S T expert है सर और काफ़ी अच्छी नॉलेज है, बहुत टाइम से प्रैक्टिस कर रहे हैं। सर को मैंने बुलाया है आप लोगों के सवालों के लिए। GST council meeting जो अभी हुई है सर पैंतालीस, उसमें बहुत सारे सवाल हैं, ठीक है, बहुत सारी वीडियो आ चुकी है लेकिन अभी भी बहुत सारे सवाल हैं।
राइट।
तो सर मैं पूछना चाहता हूँ आपसे, पहला सवाल ये कि इस काउंसिल मीटिंग में काफ़ी चीज़ों के रेट चेंज हुए हैं, तो किसको फ़ायदा हुआ है और किसको नुकसान हुआ है इस मीटिंग से? प्लीज़ सर हमारे ऑडियंस को बताएं।
हाँ, सबसे पहले धन्यवाद कपिल जी, आपने मेरे को इनवाइट करा। और जहाँ तक आपके क्वेश्चन का सवाल है कि रेट्स में काफ़ी चेंज हुआ है, ऑफ कोर्स रेट्स में बहुत चेंज हुआ है, क्योंकि आप फर्स्ट पार्ट अगर आप प्रेस रिलीज का देखेंगे तो वो रेट से ही भरा हुआ है, कुछ क्लैरिफिकेशंस भी हैं।
हम्म हम्म जी हम्म
और अगर आप मेरे से पूछते हो कि फ़ायदा क्या हुआ है, तो फ़ायदा तो कोविड को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने सारी कोविड की वैक्सीनेशन जितनी भी थी उनके रेट ही कम किए हैं।
जी ठीक है,
जैसे रेमडेसिविर का रेट ऑलरेडी कम था, लेकिन सितंबर में वो डेट खत्म होने वाली थी तो उसको थ्री मंथ से और बढ़ा के दिसंबर तक ले गए हैं।
ओके ओके, मतलब जो रेट्स उन्होंने बोला था सितंबर तक रहेंगे दवाइयों के, ठीक है, तो उसे बढ़ाकर दिसंबर तक कर दिया है।
सितंबर चार मेडिसिन के रेट थे सब, हाँ, दिसंबर तक कर दिया।
मतलब इनका ये मानना है कि दिसंबर तक अभी कोविड रहेगा, ठीक है ना, इसलिए इन्होंने दिसंबर तक उसके रेट,
Right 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 they are just waiting कि अगर तब तक स्थिति सही हो जाती है तो ठीक है, नहीं तो उसके बाद बढ़ाएंगे।
ठीक है, ओके,
और कुछ जैसे अब देख, हम देखते जा रहे हैं कि डे बाय डे मेडिसिन और भी आ रही हैं और उनको अप्रूवल मिल रही है, तो पांच सात मेडिसिन और ऐसी हैं जिसको उन्होंने अब पहले जीरो उस पर रेट कम नहीं था, तो उन्होंने अब दिसंबर तक उसको रे, कम रेट कर दिया उसका।
रेट कम कर। चलिए तो हो गई दवाइयों की बात, इसके अलावा सर?
राइट। इसके अलावा तो सब चीज़ का आप समझिए कि रेट बढ़ा ही बढ़ा है, क्योंकि देखिए हर मेटल का रेट बढ़ गया है, स्टील का रेट बढ़ गया है, तो आपका कंस्ट्रक्शन महंगा होने वाला है आने वाले टाइम में।
अच्छा, ठीक है, ओके, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है,
पेपर का रेट बढ़ गया है, इवन जिस जो हमारा हथियार होता है पेन, जो बारह परसेंट का, कुछ कुछ पेन जो थे अट्ठारह परसेंट में भी रहते थे, लेकिन बारह परसेंट के रेट के भी पेन को भी अब अट्ठारह परसेंट से, हालांकि एक छोटी सी आइटम है, हाँ एजुकेशन, लेकिन ऐसी आइटम को नहीं बढ़ाना चाहिए, फिर भी बढ़ाया है।
उस पे भी रेट बढ़ा दिया। हाँ, मतलब एजुकेशन को बढ़ा दिया है। अच्छा
तो रेट जो सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड कुछ स्कीम से उससे रिलेटेड था, उसके लिए एग्जेम्पशंस नहीं है, अदरवाइज कमर्शियल चीज़ों पर रेट मेरे हिसाब से बढ़ेगी।
अच्छा, एजुकेशन में बढ़ गए, मतलब जो एजुकेशन में भी इन्होंने बोला कि अगर आप गवर्नमेंट के थ्रू कोई एजुकेशन कर रहे हो तो वहाँ पर इन्होंने एग्जेम्पशंस दिए सर्विस के केस में।
राइट राइट राइट।
हमारे KJ CLASSES को एग्जेम्पशन नहीं दी, लेकिन अगर आप गवर्नमेंट के थ्रू
अगर सेंट्रल गवर्नमेंट दो स्कीमों पर एग्जेम्पशंस मिली है एक तरह से कि भाई आपका हंड्रेड पहले हंड्रेड परसेंट स्किल डेवलपमेंट अगर आप कुछ करते हो तो पहले अगर उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट हंड्रेड परसेंट करती थी तब एग्जेम्पशन थी, अब सेवेंटी फाइव परसेंट भी करती है तो भी है।
दो एक स्कीमों पे एग्जेम्पशंस मिले, बिल्कुल, हम्म,
तो कैंसर की दवाई का, हाँ वो हमें कहना चाहिए कि एक कॉस्टली दवाई है कैंसर की, उसका काफी पाँच परसेंट तक उस रेट को, हाँ हाँ
और दवाइयों में कैंसर की दवाइयों के भी रेट, बिल्कुल, उसके भी रेट का, बिल्कुल बिल्कुल। सर इसमें एक चीज़ मैं और देख रहा था, एक ना इन्होंने आर सी एम के अंदर एक गुड्स को एंटर करा है, mentha oil को, वो क्या चीज़ है वो थोड़ा सा बताएं।
right right right. R C M actually mentha oil is, आप ये कह सकते हो कि मिंट ऑयल, जो कि एक पुदीने का तेल एक तरह से आप कह सकते हो।
जी
तो India is one of the largest exporter of that oil.
Okay,
और होता क्या है कि वो जस्ट ऑर्गेनाइज सेक्टर तो होता नहीं है उसको बनाने वाला, किसान होते हैं, कानपुर में ज़्यादा इसकी खेती होती है, पुदीना उगता है, वहीं पर वो भट्टी अपनी लगा लेते हैं, तो उस उन्हीं से हम परचेज करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी,
तो इस केस में क्या होता है कि ये रेगुलाइज नहीं हो पा रही थी चीज़ कि कितना मेंथा ऑयल बिका, कितना कितना जीएसटी आना चाहिए।
ठीक है, ठीक है, हाँ
तो अब अगर मेंथा ऑयल खरीदते हैं, क्योंकि मेंथा मेंथा ऑयल का बहुत यूज है, हर परफ्यूम में मेंथा ऑयल यूज होता है, जितने भी ऑयल से रिलेटेड चीज़ें हैं उसमें होता है।
हाँ, ठीक है,
तो अब उसको बोला है कि अगर आप किसानों से खरीदोगे तो बारह परसेंट रेट है और that is that will be charge under reverse charge. तो रिवर्स चार्ज में पे, हाँ
ओके, मतलब कि जैसे हम किसानों से पहले काजू खरीदते थे, ठीक है, उस पर हमारा आर सी एम लगता था, इसी तरीके से मेंथा ऑयल को भी इन्होंने इसमें ऐड कर दिया।
राइट राइट मेंथा ऑयल को भी, क्योंकि किसान जो हैं वो ऑर्गेनाइज सेक्टर नहीं है, और जीएसटी का कलेक्शन अगर गवर्नमेंट को चाहिए कि मेरे पास आता रहे टाइमली, तो उनको कोई ऑर्गेनाइज सेक्टर को ही पकड़ना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो इससे कुछ महंगा नहीं होने वाला है, क्योंकि I T C तो मिल ही जाना है पूरे का पूरा।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ
अच्छा सर, इन्होंने एक नई कंपोजिशन स्कीम लेकर आ रहे हैं ईंट वाले भट्टों के लिए, वो क्या प्रोसीजर है?
राइट। कंपोजिशन स्कीम का भी अगेन ये है कि भट्टा भी आजकल आप देखते हो कि वो भी ज़्यादा ऑर्गेनाइज सेक्टर नहीं होता, छोटे लेवल पे भी होता है।
हम्म हम्म, बिल्कुल,
तो उन लोगों को बेनिफिट देने के लिए कि आपको बीस लाख तक की अगर आपके टर्नओवर है, आप छोटे छोटे ईंट भट्टे वाले हैं, तो आप जस्ट छः परसेंट का कंपोजिशन स्कीम में पे करो और बस आपको जीएसटी से कोई राइट इनपुट किसी चीज़ का होता नहीं, कॉल उनका मेन होता है, उसे छोड़ के बाकी बीस लाख तक में कोई ज़्यादा आईटीसी रहता नहीं है।
ओके, हाँ हाँ हाँ, क्योंकि वहां पर उन इनपुट ज्यादा होता नहीं है, होता नहीं है। हाँ हाँ,
तो इसलिए उनका मानना है कि छः परसेंट तक आप, हाँ
ओके, तो ये जो भट्टे वाले हैं उन्हें भी एक ये कंपोजिशन स्कीम अलग से आ जाएगी।
आ गई है, अदरवाइज आप बारह परसेंट पे करके आईटीसी ले सकते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा सर, एक दूसरी चीज़ है जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। इन्होंने GST council की मीटिंग में एक एक चीज़ ये बोली है कि भाई जो इंटरेस्ट है वो चौबीस परसेंट से अट्ठारह लगेगा।
हम्म राइट,
तो चौबीस परसेंट तो कभी था ही नहीं, वो तो सेक्शन फोर्टी टू टेन और फोर्टी थ्री टेन में था, ठीक है, जो सेक्शन अभी तक आए भी नहीं थे, तो वो हमेशा से ही अट्ठारह परसेंट में था।
हाँ right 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 right
तो ये सिर्फ क्लैरिफिकेशन इन्होंने दी है।
right right. तो यही यही मेरा भी मानना है कपिल जी कि इसमें सब सब कह रहे हैं कि काफ़ी बेनिफिट दिए गए हैं इस काउंसिल मीटिंग के थ्रू, लेकिन बेनिफिट अभी एक हम डिस्कस करेंगे I think, वो जो एक कैश लेजर से आप दूसरे जीएसटीएन में ट्रांसफर कर सकते हैं, एक वही बेनिफिट है।
हम्म हम्म हम्म
अदरवाइज तो ये जस्ट क्लैरिफिकेशन है कि डिपार्टमेंट जबरदस्ती मेरे सर पे ट्वेंटी फोर परसेंट की छुरी लटका के रखता था।
मतलब बिल्कुल, क्यों अगर हम ये कहें, ये तो ये वाली जो क्लैरिफिकेशन है ये तो डिपार्टमेंट के लिए आई है कि भाई डिपार्टमेंट तुम चौबीस परसेंट मत लगाओ, वो तो
हाँ, ये तो डिपार्टमेंट के लिए क्लैरिफिकेशन, राइट राइट। हाँ, जब आपका सेक्शन बयालीस, तैंतालीस एप्लीकेबल नहीं है तो चौबीस परसेंट वाला रेट एप्लीकेबल ही नहीं है, वो सेक्शन ही अपने आप में एप्लीकेबल नहीं है।
ल, तो वो अट्ठारह परसेंट ही लगेगा।
तो अब ये है कि आपको रिलैक्सेशन है, कभी भी डिपार्टमेंट आपको बोलने लगे कि मैं चौबीस परसेंट से कंप्यूट कर रहा हूँ, क्योंकि ऑडिट में आपको आम देखने को मिल रहा होगा, डिपार्टमेंट कह रहा होगा ये रहा आपका इंटरेस्ट, ये रहा आपका पेनल्टी और इंटरेस्ट चौबीस परसेंट से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, इस इसमें एक चीज़ और थी, इसमें एक चीज़ और ये थी कि जो आईटीसी जो था, कई बार हम गलत आईटीसी ले लेते थे।
तो आप हाँ right right right
जैसे let suppose गाड़ी का आईटीसी ले लिया हमने, अब हमने गाड़ी का आईटीसी लेके रख लिया, अब हमें पता नहीं था, अब हमें उसे रिवर्स करना है, हमने उसे यूज़ नहीं करा होता था, तो यूज़ अगर हमने नहीं करा होता तो हमारे पे उस पर इंटरेस्ट नहीं लगेगा।
right यूज नहीं कर रहा, राइट, हाँ राइट।
ये इन्होंने क्लैरिफाई कर दिया एक।
अब अगेन कपिल जी वही बात है कि जस्ट क्लैरिफिकेशन है। अब अगर आपने उसको कहीं पे यू, यूटिलाइज ही नहीं करा, यूटिलाइज इन the sense कि मैंने अपनी कोई पेमेंट ही नहीं करी है उसके थ्रू, जैसे था वैसे ही वहां पे पड़ा हुआ है, आज तक मैंने यूज ही नहीं करा।
हाँ, हम्म।
तो पटना हाई कोर्ट भी इसके फेवर में था, एक दो हाई कोर्ट भी इसके फेवर में थी, और अब इन्होंने क्लैरिफिकेशन देके अपने डिपार्टमेंट को ही क्लैरिफाई किया है कि हाँ भाई वो जायज चीज है, अन्य हाँ
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल, लेकिन जो पीछे वाले केसेस में कुछ क्लाइंट्सों ने जमा करा दिया है इंटरेस्ट, उनका क्या होगा?
राइट। क्योंकि देखो सर क्लैरिफिकेशन है तो पक्का कोई सर्कुलर ही आएगा, तो सर्कुलर आएगा तो सर्कुलर तो फिर फर्स्ट डे से ही एप्लीकेबल होता है, तो रिफंड एप्लीकेशन मेरे हिसाब से बनती है इसमें।
जी जी। बिल्कुल।
तो अगर किसी को लगता है कि बड़ा रिफंड है तो उसको हाँ, और भी, लेकिन वो ये रहेगा कि विद इन टू इयर्स का चैलेंज उसमें आ सकता है, तो वो देखने, हाँ वो देखने की बात है कि
अच्छा, अगर वो रिफंड एप्लीकेशन डाल दे, विद इन टू इयर्स का चैलेंज उसमें आ सकता है। अच्छा सर, इसमें एक चीज़ और आ रही है कि जैसे हमारा जो P M T zero nine होता है, P M T zero nine क्या होता है कि भाई हमारे कैश लेजर में टैक्स में पैसा पड़ा हुआ है, हम फीस में डाल सकते हैं, फीस में पड़ा हुआ है टैक्स में डाल सकते हैं, C G S T S G S T.
right राइट टैक्स में डाल सकते, Right
अब ये कह रहे हैं कि आप एक जी एस टी एन से दूसरे जी एस टी एन पे डाल सकते हो, तो इसके लिए इन्होंने अभी कोई फॉर्म वॉर्म तो बताया नहीं है, तो क्या P M T zero nine के थ्रू होगा या उसी में कुछ चेंज करेंगे?
राइट राइट राइट। यही मुझे लग रहा है कपिल जी, क्योंकि आ, वैसे तो मैं सबसे पहले मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगा कि बहुत अच्छा स्टैंड है।
हाँ।
एक मेरे को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में यही सबसे अच्छा स्टेप लगा कि ये और है, होता भी है, मेरे क्लाइंट के साथ हुआ है, आपके दस दस बारह बारह रजिस्ट्रेशन है तो आपका कैश एक्सेस में कई कई बार होता है कि जमा कराना, नोएडा में जमा करा दिया आपने दिल्ली के रजिस्ट्रेशन पे, तो आप सही कह रहे हैं कि P M T zero nine में I think कोई फैसिलिटी ऐसी दी जाएगी कि अनदर जी एस टी एन में आपको ट्रांसफर करना है
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ। हम्म। तो ये अभी सर कैश लेजर के लिए ऐसा कर रहे हैं, क्या ये इन फ्यूचर क्रेडिट लेजर के लिए भी ऐसा करेंगे?
कैश लेजर के। क्रेडिट लेजर के लिए तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि क्रेडिट लेजर तो फिर अपने आप में फिर तो सारे सेक्शंस सिक्सटीन, हाँ फिर तो
हाँ। नहीं, मेरे हिसाब से क्रेडिट लेजर में इसलिए नहीं कर पाएंगे, मान लो सी जी एस टी और एस जी एस टी का पैसा है, वो तो किसी एक स्टेट से बिलोंग है, तो उसे दूसरी स्टेट में कैसे ट्रांसफर कर पाएंगे?
राइट राइट राइट।
अगर क्रेडिट लेजर में कभी करा भी।
और क्रेडिट लेजर का मतलब तो गुड्स, आपका गुड्स का मूवमेंट होता है ना, क्योंकि जीएसटी क्या है, जीएसटी डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, तो जहां आपका गुड्स जाएगा वहां क्रेडिट जाएगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अगर आपने पहले गुड्स से पहले ही क्रेडिट भेज दिया तो इसका मतलब गुड्स आपका वहां चला गया, तो क्रेडिट लेजर में नहीं।
हाँ, तो मतलब कि में नहीं होगा।
हाँ कैश लेजर तो यह है कि मेरा ही पैसा था, आज इस बैंक में पड़ा है, इस बैंक में डाल दिया, तो उसके लिए हाँ हाँ राइट
बिल्कुल उसमें हो सकता है। अच्छा, एक जो ये बात आ रही है हमारे को कि जो G S T R one की जो लेट फीस है, G S T R one की लेट फीस थ्री बी से आएगी, तो अब क्वेश्चन ये आता है कि ये जो G S T R one की लेट फीस है ये जुलाई दो हज़ार सत्रह से लगाएंगे या फ्यूचर डेट से लगाएंगे?
right आएगी राइट। ये मेरे ख्याल से कपिल जी कहीं पे बीच में क्लैरिफिकेशन आ चुकी है कि एक डेट तक ये इसको वेव कर चुका है जीएसटीआर वन की फीस को, ये कहीं से प्रोस्पेक्टिव ही किसी डेट से लगेगी।
हाँ
और I think ये अब आने वाले, मे, मेरा भी यही सजेशन है कि क्योंकि प्रेस रिलीज में अब आ चुका है तो अभी आप फाइल कर दें तो अब आने वाले टाइम में प्रोस्पेक्टिव प्रोस्पेक्टिवली लगाएंगे वो। हाँ हाँ
बिल्कुल, तो आप सब लोग ये ध्यान रख लो, अगर आपकी G S T R one pending है ना तो आप अपनी G S T R one file कर लो।
right, ये सबसे पहला स्टेप ये होना चाहिए, ये इसके आते ही कि आपको जीएसटीआर वन पे आप लग जाओ कि अगर कोई पेंडिंग चल रही है तो उसको फाइल, हाँ क्योंकि हाँ ये किसी भी टाइम
हम्म। पेंडिंग चल रही है तो उसे फाइल कर लो। और आप कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर भी बताओ कि ये फ्यूचर डेट से ही लगनी चाहिए, ऐसा हमारा भी मानना है।
राइट लगनी चाहिए, क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ कहीं पे वेवर है वो हम राइट
बिल्कुल जी सर, इसमें और कुछ आप बताना चाहेंगे प्रेस रिलीज में, क्योंकि प्रेस रिलीज है तो ये बहुत लंबी, हालांकि हम ये कोशिश करेंगे कि भाई ये जो प्रेस रिलीज है जो हमारी अक्टूबर महीने की मैगजीन आएगी ना सर, तो अक्टूबर महीने की मैगजीन हमारी लगभग पाँच अक्टूबर तक आ जाएगी।
राइट। Right. Okay.
तो हमारा ये कोशिश रहेगी कि हम सारी चीज़ें अपनी मैगजीन के अंदर दें। तो सर इसमें ना मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, जो रेट्स वगैरह वाली सारी चीज़ें हैं ना, जो आपने बहुत अच्छे से स्टडी करी है, इसे एक समराइज फॉर्म में बनाकर हमारी मैगजीन में एक आर्टिकल दे।
जी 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 बिल्कुल।
क्या आप सब लोगों को सर का अगर आर्टिकल चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि हाँ सर हमें अमरजीत सर का आर्टिकल चाहिए।
और कपिल जी, मैं ऑलरेडी इस पे वर्क स्टार्ट कर चुका हूँ, एक पी पी टी हमारी समराइज फॉर्म में बन चुकी है, तो मैं बिल्कुल इनके साथ शेयर कर सकता हूँ जब भी आपका।
जी जी ठीक है
और जैसा आप कह रहे हो कि कुछ और अगर मैं बताना चाहता हूँ तो एक मेजर पॉइंट और है, आपने सुना होगा कि स्विगी और जोमेटो को भी अब टैक्स देना होगा, अब खाना और महंगा हो जाएगा।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल हाँ हाँ
तो खाना ऐसा कोई महंगा नहीं होगा, क्योंकि पहले भी जीएसटी खाने पे लग रहा था।
ठीक है, हम्म
रेस्टोरेंट जब स्विगी और जोमेटो पर रजिस्टर्ड होते थे वो जी जीएसटी नंबर के बगैर रजिस्टर्ड ही नहीं हो पाते थे, स्विगी जोमेटो उसको एक्सेप्ट ही नहीं करता।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल
लेकिन होता क्या था कि वो तो चार्ज कर लेते थे, लेकिन गवर्नमेंट को कहीं ऐसा लगा कि मेरे को पैसा उतना नहीं पहुंच रहा है। तो ये अब क्योंकि nine five section nine five में पावर है कि हम ई कॉमर्स ऑपरेटर को कह सकते हैं कि you are the supplier और आप इस टैक्स को पे करो, तो अब जिम्मेदारी स्विगी और जोमेटो की होगी, आपके ऊपर तो पांच परसेंट लग रहा था और पांच परसेंट ही लगेगा।
राइट, हम्म बिल्कुल। अब इसे ऐसे समझ लीजिए जैसे आप ओला कार बुक करते हो ना, तो ओला कार में क्या होता है, ड्राइवर सर्विस देता है और हम सर्विस लेते हैं, लेकिन टैक्स कौन पे करता है, ओला की जिम्मेदारी होती है।
राइट
इसी तरीके से अगर बाबा का ढाबा, ठीक है ना, बाबा का ढाबा से हमने कोई खाना बुक करा तो ना तो हमारी जिम्मेदारी होगी ना बाबा के ढाबे की जिम्मेदारी होगी, स्विगी और जोमेटो की
राइट, खाना बुक करो ना, उसकी जिम्मेदारी स्विगी और जोमेटो की होगी अगर आप ई कॉमर्स के थ्रू उसका, हाँ राइट, आप उसको करते
ई कॉमर्स के थ्रू करते हो। तो मतलब कि इन्होंने क्या करा कि जो ये छोटे छोटे रेस्टोरेंट थे जो अच्छे से जीएसटी कंप्लायंस नहीं कर पाते थे,
हाँ, क्यों नहीं कर पाते होंगे और बंद हो जाते हैं, इनके पास कलेक्शन पहुंच नहीं पाता है। मेरे सामने कई एग्जांपल ऐसे हैं कि बंद हो गया है और इनके पास कलेक्शन नहीं पहुंच रहा और उसके बाद रेस्टोरेंट वाला नहीं मिल रहा, रेंटेड प्रीमाइसिस में था, तो इस चीज को कवर करने के लिए इन्होंने, हाँ राइट राइट स्विगी के ऊपर
हम्म बिल्कुल उन्होंने सारा बर्डन शिफ्ट कर दिया जोमेटो और स्विगी पर। जी सर, इसमें और कुछ बताना चाहें?
मेजरली हमने I think cover कर लिया है, बाकी वही आपकी मैगजीन के थ्रू हम उसको सारी सारी चीज, हाँ राइट,
चलिए बिल्कुल बिल्कुल, मैगजीन आप लोग सब्सक्राइब करा लीजिएगा, हम सारी डिटेल्स इसमें देंगे। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है ना तो अपने मोबाइल में जितने भी कॉन्टैक्ट्स नंबर है जो सब जीएसटी का काम करते हैं सबको शेयर कर दीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करते हैं। Thank you for watching.
धन्यवाद।